पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल के जन्मदिवस पर पहली बार जननायक जनता पार्टी द्वारा राजस्थान में रैली का आयोजन किया जाएगा। राजस्थान के सीकर में सम्मान दिवस के नाम से चौधरी देवीलाल की जयंती मनाई जाएगी। विशेष बात यह है कि पार्टी की ओर से इस कार्यक्रम को लेकर तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं और इस कड़ी में हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला बुधवार को तैयारियों का जायजा लेने के लिए सीकर पहुंचे। खास पहलू यह है कि चौधरी देवीलाल साल उन्नीस सौ नवासी में सीकर से लोकसभा के सदस्य चुने गए थे। चौधरी देवीलाल लोकसभा के पूर्व अध्यक्ष बलराम जाखड़ को हराकर सांसद बने थे। इसी तरह से जननायक जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अजय चौटाला सबसे पहली बार साल उन्नीस सौ नब्बे में दत्तारामगढ़ से विधायक चुने गए थे। इसके बाद वे उन्नीस सौ तिरानवे में नोहर सीट से भी विधायक निर्वाचित हुए। गौरतलब है कि राजस्थान में इसी साल दिसंबर में विधानसभा के चुनाव होने हैं। दिसंबर दो हज़ार अठारह में हरियाणा के क्षेत्रीय दल के रूप में वजूद में आई जननायक जनता पार्टी ने दो हज़ार उन्नीस के विधानसभा चुनाव में करीब पंद्रह फीसदी मत हासिल करते हुए दस विधानसभा सीटों पर जीत हासिल की। इस जीत के बाद जजपा ने भाजपा के साथ गठबंधन सरकार बनाई और उचाना से विधायक चुने गए दुष्यंत चौटाला को उप मुख्यमंत्री बनाया गया। पहले मंत्रिमंडल में उकलाना के विधायक अनूप धानक को राज्य मंत्री बनाया गया। तो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में हुए मंत्रिमंडल विस्तार में टोहाना के विधायक देवेंद्र बबली को कैबिनेट मंत्री बनाया गया। इन सबसे उत्साहित जनता पार्टी ने राजस्थान, दिल्ली, चंडीगढ़ जैसे इलाकों में भी अपनी गतिविधियां तेज कर दी हैं। इस कड़ी में पार्टी की विद्यार्थी इकाई इंसो ने राजस्थान के छात्र संघ चुनाव में बढ़ चढ़कर शिरकत की और एक विश्वविद्यालय में इंसो का अध्यक्ष भी चुना गया। अब जजपा लगातार राजस्थान के विधानसभा चुनाव पर फोकस कर रही है। राजस्थान में तीस सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी में है जजपा। जी हां, राजस्थान की दो सौ विधानसभा सीटों में से जजपा करीब तीस सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है और चुनाव के मद्देनजर ही पहली बार जजपा ने चौधरी देवीलाल का जन्म दिवस राजस्थान में मनाने का फैसला किया है। उल्लेखनीय है कि अप्रैल दो हज़ार एक में चौधरी देवीलाल के निधन के बाद से इनेलो की ओर से हर साल पच्चीस सितंबर को सम्मान दिवस समारोह का आयोजन किया जाता है। दो हज़ार अठारह में इनेलो से अलग होने के बाद जजपा की ओर से दो हज़ार इक्कीस और बाईस में सम्मान दिवस रैली करने के बजाय साधारण कार्यक्रम हरियाणा में किए गए और अब राजस्थान में रैली के जरिए पार्टी विधानसभा चुनावों पर फोकस कर रही है। सूत्रों के अनुसार जजपा राजस्थान के हनुमानगढ़, गंगानगर, चूरू, सीकर, भरतपुर जैसे क्षेत्रों में अधिक ध्यान दे रही है। चौधरी देवीलाल उन्नीस सौ नवासी में बलराम जाखड़ को हराकर सीकर से सांसद बने थे। तो डॉक्टर अजय सिंह चौटाला दत्तारामगढ़ और नोहर से विधायक रह चुके हैं। राजस्थान में इसी साल दिसंबर में विधानसभा के चुनाव होने हैं। इसको लेकर जननायक जनता पार्टी भी सक्रिय हो चुकी है। जयपुर में इंसो का स्थापना दिवस मनाया गया था तो राजस्थान छात्र संघ के चुनाव में भी इंसो ने बढ़ चढ़कर शिरकत की। राजस्थान में एक विश्वविद्यालय के अलावा दो कॉलेजों के छात्र संघ के अध्यक्ष इंसो से ही हैं। अजय चौटाला ने राजस्थान से शुरू किया था राजनीतिक करियर। जी हां, गौरतलब है कि चौधरी अजय सिंह चौटाला ने अपने राजनीतिक करियर का आगाज राजस्थान से किया था और वे उन्नीस सौ नब्बे में पहली बार राजस्थान की दत्तारामगढ़ सीट से विधायक चुने गए थे। अब जजपा की निगाहें राजस्थान में इसी साल दिसंबर में होने वाले विधानसभा के चुनावों पर लगी हैं।
राजस्थान से चौधरी देवीलाल परिवार का नाता पुराना है। साल उन्नीस सौ नवासी में चौधरी देवीलाल हरियाणा की राजनीति के साथ साथ केंद्र की राजनीति में बड़े किरदार के रूप में उभरकर सामने आए थे। उन्नीस सौ नवासी में हरियाणा के रोहतक और पंजाब के फिरोजपुर के अलावा देवीलाल ने राजस्थान के सीकर से लोकसभा का चुनाव लड़ा। चौधरी देवीलाल ने तीन लाख पचहत्तर हजार वोट लेते हुए कांग्रेस के उम्मीदवार बलराम जाखड़ को करीब छियालीस हजार वोटों के अंतर से हरा दिया। साल उन्नीस सौ नवासी में चौधरी देवीलाल देश के उप प्रधानमंत्री बन गए। उन्नीस सौ नब्बे में हुए राजस्थान के विधानसभा के चुनाव में ताऊ देवीलाल ने अपने बड़े पोते अजय चौटाला को दत्ताराम सीट से चुनावी मैदान में उतारा। अजय सिंह चौटाला ने करीब बयालीस हजार वोट लेते हुए कांग्रेस के नारायण सिंह को इकसठ सौ वोटों के अंतर से हरा दिया। उस समय कई नेताओं के बेटे और पारिवारिक सदस्य राजस्थान में चुनाव हार गए। देवीलाल ने उन्नीस सौ नब्बे के राजस्थान विधानसभा चुनाव में जनता दल के एक सौ छियालीस उम्मीदवार मैदान में उतारे और इनमें से छह पर जीत दर्ज की। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में अजय चौटाला दूसरी बार राजस्थान की नोहर सीट से विधायक चुने गए। इस बार अजय ने पैंतालीस हजार वोट हासिल करते हुए कांग्रेस के भीमराज को चौंसठ सौ वोटों के अंतर से हरा दिया। वहीं साल उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर फरवरी दो हज़ार पाँच तक हरियाणा में इनेलो की सरकार रही। इसी बीच दो हज़ार तीन में राजस्थान में विधानसभा के चुनाव हुए। इन चुनावों में चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने पचास सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे। इनेलो ने नोहर, डींग और भरतपुर सीट से जीत दर्ज की। गौरतलब है कि नौ दिसंबर दो हज़ार अठारह को अजय चौटाला व दुष्यंत चौटाला ने जींद की धरती से जननायक जनता पार्टी का गठन किया। पार्टी गठन के एक माह के भीतर ही जींद का उपचुनाव जजपा ने दमखम के साथ लड़ा और करीब सैंतीस हजार वोट प्राप्त किए। इसके बाद मई दो हज़ार उन्नीस में जजपा ने हरियाणा की सभी दस सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे तो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस के विधानसभा चुनाव में पंद्रह फीसदी वोट के साथ दस सीटों पर जीत हासिल की। अब पार्टी राजस्थान की ओर फोकस कर रही है। राजनीतिक पर्यवेक्षकों का मानना है कि राजस्थान में चुनावी ताल ठोकने की मुख्य वजह यह भी है कि जजपा का लक्ष्य राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल करना है। इसलिए पार्टी के शीर्ष नेता उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला, उनके पिता अजय चौटाला और भाई दिग्विजय चौटाला समेत कई अन्य नेताओं की राजनीति की राजस्थान में राजनीतिक गतिविधियां देखने को मिल रही हैं। हमारी खास रिपोर्ट।